जय श्री श्याम। G-TRACK bhakti चैनल से मैं प्रकाश गढ़वाल। आज हमारी टीम एक ऐसी यात्रा को कवरेज करने आई है जो छत्तीसगढ़ पिथौरा से आई है और ये इस यात्रा में काफ़ी ऐसे श्याम प्रेमी हैं जो कि पहली बार खाटू श्याम जी आए हैं और इस यात्रा का जो बीड़ा उठाया है विजय जी गोयल जी। विजय जी गोयल जी से हम थोड़ी सी वार्ता करते हैं कि किस प्रकार ये इस यात्रा को लेके आए, किस प्रकार इनको बाबा ने प्रेरणा दी है। जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।
विजय जी, इस यात्रा को लाने का आपका क्या उद्देश्य है?
देश से बस श्याम प्रेमी जुड़े, श्याम मतलब बाबा से जुड़े।
ऐसा क्या आपके मन में आया, ऐसा क्या आपके मन में आया कि आपने इतने लोगों को एक साथ अपने मतलब जिम्मा उठाया, इनकी यात्रा को आप लेके आए, इतने यात्रियों को आप अपने साथ लेके आए, बाबा के लेके आए, ऐसा क्या मन में ऐसी धारणा आपके आई, वो बताएं हमारे दर्शकों को।
हम लोग समिति से जुड़े हुए थे पहले, तो समिति से अलग होने के बाद हम लोग मतलब खाटू आना चालू किए। हर महीने खाटू आते थे। एक रात कैसी बैठे थे हम, मैं खाना खा रहा था, मेरे बच्चे पीछे सोया था, मेरी बच्ची बैठी थी, तो ये बच्चा बोलता है मैं खाटू आने वाला था दो दिन दो दिन बाद। तो मेरा बच्चा बोलता है क्यों ना पापा ऐसा हो सकता है कि हम निःशुल्क खाटू ले जाएँ, चलें, मतलब हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, बाबा सहयोग देगा, बाबा साथ देगा तो क्यों नहीं हो सकता।
निःशुल्क खाटू धाम यात्रा चलें। सब हो सकता है।
तो उस दिन हमारा रात के प्रोग्राम बना और उसी दिन हमने उस उस काम में लग गए हम लोग।
और हम इस तैयारी में लग गए।
तो ये यात्रा पहली बार लेके आए हैं, तो आगे इस यात्रा के बारे में आपका क्या ख्याल है?
पहली बार लेके आ रहे हैं, पहली बार।
देखिए मर्जी तो बाबा की है, माध्यम हम लोग हैं, जो कुछ करेगा वो करेगा, उनकी मर्जी होगी तो हम हर साल आएंगे।
आपका कहने का मतलब करते हो तुम कन्हैया, मेरा नाम हो रहा।
मेरे और बता रहा हूँ मैं, मेरे विशेष सहयोगी मेरे चीकू बारह दीवार से हैं और मेरे दिल्ली से भाई प्रकाश और
हैं
दीपक
दीपक जी, ये मुझे पूरा पूरा सहयोग दिए मेरे को कि मैं बोल नहीं सकता, कोई शब्द नहीं है इनके लिए, मेरे लिए सहयोग मतलब सबके सहयोग से भाई जो आए हैं, जय।
सहयोगी सब सहयोग से हुआ है भैया।
हम हाथ
उठा कर कहते हैं हम हो गए खाटू वाले, हम हो गए खाटू कहते हैं, हम हो गए खाटू वाले।
बोलो श्याम प्यारे की जय। श्री श्याम।
जय श्री श्याम भैया।
आपका शुभ नाम?
प्रकाश शर्मा।
प्रकाश जी, इस यात्रा में आप भी निशान लेके आ रहे हैं, तो आपका, आप तो दिल्ली से हैं, तो ये छत्तीसगढ़ पे इनका, इनके साथ किस प्रकार से आप इनसे जुड़े?
बिल्कुल। हाँ। एक्चुअली बाबा की कृपा होती है, हर ग्यारस को खाटू आना होता है, निशान चढ़ाना होता है। तो इसी बीच में खाटू में ग्यारस के दिन हर एक प्रेमी से मिलते गए मिलते गए। इसका आज हम लोग को पच्चीस लोगों का ग्रुप बन चुका है श्याम परिवार। उसी ग्रुप में भवेश जी और ये अंकल जी ग्रुप में हमारे साथ ऐड हैं, तो इनके थ्रू सब कुछ हुआ।
आना जाना सब कुछ हुआ।
जय श्री श्याम।
आपका शुभ नाम?
राकेश कुमार सोनी।
राकेश जी, आप इस यात्रा में निशान लेके आ रहे हैं, जान सकता हूँ कहाँ से लेके आ रहे हैं?
जी, हम छत्तीसगढ़ से महासमुंद डिस्ट्रिक्ट में एक पिथौरा कस्बा है, वहाँ से हम आ रहे हैं।
तो क्या ये पैदल यात्रा आप वहीं से लेके आ रहे हैं?
पैदल यात्रा यहाँ से रिंगर से आ रहे हैं हम। जी।
तो आप ये बताइए कि आप पहली बार आ रहे हैं या आप आते रहते हैं खाटू श्याम जी?
नहीं नहीं, मैं कभी भी यहाँ पे नहीं आया, पहली बार आ रहा हूँ और भैया गोयल जी भैया के साथ आया हूँ मैं। उनके मार्गदर्शन, इन्होंने सब चीज़ें मतलब यहाँ लाने के लिए प्रेरित किए और मैं यहाँ आया हूँ।
तो क्या पहले बाबा श्याम को आप जानते थे या कब से जानते हैं? बाबा श्याम का नाम पहली बार आपने कब सुना?
बाबा श्याम जी का नाम मैंने नौ वर्ष पहले सुना था और हमारे छत्तीसगढ़ पिथौरा से डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी पे एक बरगढ़ में भी एक उनका मंदिर है, भटली धाम भटली धाम है। वहाँ पे एक साल में एक बार दोबारा से आना जाना रहता है। मेरी बहुत इच्छा थी मैं कि यहाँ खाटू नरेश के दर्शन करूँ आके यहाँ पे मैं, और गोयल भैया जी के मार्गदर्शन पे मैं यहाँ पे आया हूँ।
तो ये इस यात्रा का श्रेय आप गोयल साहब को देना चाहते हैं?
जी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।
आपका शुभ नाम?
डॉक्टर संजय गोयल।
संजय जी, आप इस यात्रा में निशान लेके आ रहे हैं, तो आपको कैसा महसूस हो रहा है?
बहुत ही बढ़िया लग रहा है। मैं खाटू निशान लेके पहली बार आ रहा हूँ। पहले मैं खाटू एक बार और आ चुका हूँ अपने परिवार के साथ, लेकिन मेरी दिली इच्छा थी कि मैं निशान लेकर आऊँ और मैं भी उसको पूरा कर रहा हूँ। और मैं निशान पहले तो मैं वहाँ अकेला अपना ही निशान उठाया था, लेकिन फिर यहाँ पर आकर के ऐसी प्रेरणा मिली मुझे कि मैं अपनी मिसेस का और अपनी बच्ची का और मेरे लड़के का पूरे परिवार का निशान लेकर के जो है वहाँ चल रहा हूँ बाबा जी को जो है वहाँ निशान यात्रा चढ़ाने के लिए।
क्या बात है। तो आप एक बात बताइए, क्या आप पहले भी कभी कोई यात्रा ऐसी की जिसमें आपने पैदल चल के आपने यात्रा की हो?
जी, अभी मैंने इसी साल बाबा धाम की यात्रा की थी, 110 किलोमीटर की पैदल यात्रा पूरे परिवार के साथ की थी। ये मेरा लड़का है, ये लड़का भी 110 किलोमीटर पैदल यात्रा पूरा मेरे साथ किया और उस यात्रा में भी बहुत मज़ा आया था हमें। पाँच दिन में हमने वो यात्रा संपन्न की थी।
इस यात्रा को लेके आप निशान यात्रा आए हैं, इस यात्रा को लेके आपने अपने मन में कोई ऐसा कोई संकल्प लिया है या अपनी स्वेच्छा से, या क्या उद्देश्य रखा आपने इस यात्रा का?
नहीं, उद्देश्य तो कुछ नहीं है, बस उद्देश्य यही है कि हम स्वस्थ रहें, हमारा पूरा देश स्वस्थ और बढ़िया रहे, सब पूरा जो है हमारा पिथौरा नगरी में संपन्नता और सब समृद्धि आए, यही कामना लेकर हम निशान यात्रा आए हुए हैं।
तो आप हमारे दर्शकों को जो श्याम प्रेमी हैं जो श्याम प्रेमी है, जो हिंदुस्तान के सभी श्याम प्रेमी हैं, उन्हें आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं उनको ये संदेश देना चाहूँगा कि वे ऐसी यात्रा में आते रहें ताकि पूरे हमारे हर प्रांत में और हर जगह श्याम का मंदिर बने और वहाँ पर भी लोग इसी प्रकार धूमधाम से निशान यात्रा लेकर के जाएं, ताकि पूरे जगह हमारे जो श्याम जी हैं उनका नाम जो है रोशन हो, क्योंकि श्याम जी का है यह महाभारत काल से ये जुड़े हुए हैं और जब से जो है उस समय भी उन्होंने जो युद्ध देखा था और उसमें जब उन उनको सिर काट दिया गया था और कृष्ण जी ने कहा था कि तुम कलयुग में मेरे नाम से फेमस होगे, मेरा नाम जो है वह रहेगा और उस नाम से अमर हो जाओगे और लोग आप मेरी पूजा करेंगे। अब मैं चाहता हूँ कि पूरे प्रांत में, पूरे देश में यह नाम श्री श्याम का नाम गूंजता रहे। बोलो श्याम बाबा की, खाटू नरेश की।
आप ये यात्रा और यात्रा के अंदर आपके साथ काफ़ी नए यात्री श्याम प्रेमियों को आप लेके आए हैं, तो इस यात्रा का आपने कोई संकल्प लिया होगा, तो आप हमारे जो श्याम प्रेमी हैं, हिंदुस्तान के श्याम प्रेमी हैं, उन्हें आप क्या संदेश देना चाहेंगे इस यात्रा के बारे में?
हमारा एक ही उद्देश्य था कि श्याम का प्रचार हो, श्याम बाबा का मतलब प्रचार मिले, लोग श्याम से बाबा से जुड़ें, श्याम को मतलब श्याम का मंदिर बनाएं, हर जगह हर श्याम प्रेमी हमारे से जुड़े, हमारे साथ आए। हम ये चाहते हैं कि श्याम बाबा की जो यात्रा निकलती है उसमें हर सहयोग दें और उसको सफल बनाएं।
मैं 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 ये चाहूँगा कि अभी हम लोग पचास का जत्था लेकर आए हैं, आने वाले समय में हमारा जत्था इतना बड़ा हो जाए कि पाँच हज़ार लोग हमारे जत्थे में शामिल हो, हम उन्हें लेकर के बाबा जी की प्रेरणा से उन्हें लेकर के हम लोग यहाँ पर आएँ और आप इसी प्रकार हमारे
जय जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।
आपका शुभ नाम?
दीपक शर्मा।
आप इस यात्रा में आए हैं, तो इस यात्रा के लिए हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बाबा से जुड़े, इस यात्रा से जुड़े और अपनी मनोकामनाएं पूरी करें, झोली भर के लेके जाए यहाँ से।
बहुत सुंदर। जय श्री श्याम।
मैं दो लाइन विजय जी की तरफ से बोलना चाहता हूँ। विजय जी ने भी सोचा कि मैं यात्रा लेकर आऊँगा तो उस टाइम अकेले थे, तो उस टाइम एक फितरत थी कि वारे कन्हैया मान गया मैं, फितरत को तेरी जान गया मैं, मैं तो चला था अकेला कि मेला मेरे साथ हो गया।
क्या बात है, वाह।
नरेश की जय।
जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।
आपका शुभ नाम?
क्षमा गोयल।
शमा जी, आप पहली बार इस निशान यात्रा में शामिल हुई हैं?
मैं दूसरी बार आ रही हूँ, पंद्रह साल बाद अभी दूसरी बार आ रही हूँ।
पंद्रह साल बाद आप खाटू धाम आई हैं, कैसा लग रहा है आपको?
बहुत ही ज़्यादा अच्छा।
और ये जो आप पैदल यात्रा करके आए हैं, इसकी कैसी अनुभूति हो रही है आपको?
बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। पहले तो मैं सोची भी नहीं थी कि मैं चल पाऊँगी, लेकिन आधी दूर तक सात किलोमीटर तक चलने के बाद मैं थोड़ी देर रेस्ट कर ली थी गाड़ी में, पर फिर भी बहुत अच्छा लग रहा है। और सबसे अच्छा ये लग रहा है कि बहुत से लोग ऐसे थे जो सालों से सोचते थे कि हम जाएँ हम जाएँ, पर उनका जाना संभव नहीं हो पा रहा था। पर हमारी फैमिली, मेरे जेठ जी, मेरी जेठानी, मेरे सब जेठुता जेठुती लोग सब इतना अच्छा अरेंजमेंट की, इतनी अच्छी व्यवस्था किए कि सब लोग आ पाए और बाबा श्याम से पहले मेरे परिवार वालों ने उनकी यहाँ आने की मन्नत पूरी की है। फिर श्याम बाबा की कृपा तो होगी ही होगी।
चलिए कुछ ही क्षणों में आपको दर्शन होने वाले हैं, श्याम बाबा के बहुत करीब पहुंच चुकी हैं। आइएगा और श्याम की सेविका से जानते हैं उनके मन के भाव। आपका शुभ नाम?
संतोष गोयल, श्रीमती संतोष गोयल।
संतोष जी, आप कितनी बार पैदल खाटू धाम आ चुकी हैं?
मैं खाटू धाम तो साल में चार पाँच बार आती हूँ, पर तबीयत की वजह से मैं पूरा नहीं चल पाती हूँ। सात आठ किलोमीटर चलने के बाद गाड़ी में बैठ जाती हूँ।
अभी आप कितनी दूर से श्याम बाबा के दर्शन करने आए हैं पैदल यात्रा लेके?
पिथौरा से, छत्तीसगढ़ से।
छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ से आप लोग छत्तीसगढ़ से आप लोग ये यात्रा लाए हैं और ये निशान यात्रा आपने कहाँ से उठाई है?
यहाँ से रिंगस रिंगस से रिंगस से।
तो ऐसा मन में क्या विचार आया आपके कि आपको ये निशान यात्रा लानी चाहिए?
कई लोग के मन के भाव ऐसा लगा कि उनको जाने की इच्छा है, पर किसी कारणवश नहीं आ पा रहे थे वो लोग। किसी को परिवार, किसी के साथ, किसी को पैसे, कोई भी कारण रहा हो तो उनकी इच्छा पूरी हो, इस कारण से हमने ये सोचा निःशुल्क धाम ले जाएं ताकि लोग आ सकें, भगवान के दर्शन कर सकें।
बहुत ही सुंदर उद्देश्य है आपका। हम और भी ये आशा करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा श्याम प्रेमी आप लोगों से जुड़े। जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।
आप ये निशान यात्रा कहाँ से ला रहे हैं?
रिंगर से आ रही हूँ।
रिंगस से ला रहे हैं। तो श्याम बाबा के प्रति कोई ऐसा भाव बताइए जो कि आपको जागृत करता है कि आपको निशान यात्रा लानी चाहिए।
मेरे को बहुत मन थी खाटू जाने की, लेकिन विजय भैया की कृपा से मैं खाटू आ सकी, उसका बहुत आभारी हूँ मैं। यही कहना चाहूँगी, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जय श्री श्याम।
आपका शुभ नाम?
तारा अग्रवाल।
तारा जी, ये निशान यात्रा आप कहाँ से ला रहे हैं?
मैं रिंगस से, पिथौरा से, छत्तीसगढ़ से और रिंगस से उठाया है निशान।
पहली बार निशान यात्रा ला रहे हैं आप?
और बरगढ़ बरगढ़ से भटली चार बार हो चुका है।
मतलब खाटू धाम में पहली बार आप लाए हैं, तो
निशान पहली बार है, आई और भी हूँ।
आपको कैसी अनुभूति हो रही है खाटू धाम में पहुंच के, इतना नज़दीक आके कुछ ही क्षणों में बाबा के दर्शन आपको होने वाले हैं, तो आपके मन के भाव सभी श्याम प्रेमी जानना चाहेंगे।
बहुत ही खुशी हो रही है, जिसका कोई शब्दों में बयान नहीं है।
आपका शुभ नाम?
दिव्या गोयल।
दिव्या जी, आप पहली बार खाटू आई हैं?
नहीं, बहुत बार आ चुकी हूँ।
पैदल पहली बार आए हैं?
नहीं, पैदल भी बहुत बार आ चुकी हूँ।
बहुत बार आ चुके हैं। तो रिंगस से अभी आपने ये ध्वज यात्रा उठाई है, तो आपको कितना समय लगा ये ध्वज यात्रा अभी पहुंचना बाकी है। कितना समय लगा आपको यहाँ से और यहाँ तक आने में?
अभी फाइव टू सिक्स किलोमीटर्स तो टू आवर्स लगे हैं और फाइव टू सिक्स आवर्स पूरे पहुँचने में लग जाएँगे।
जैसे ही आप श्याम बाबा के दर्शन करेंगी तो पहली बात जो आपके मन में आएगी वो क्या होगी?
वो बता नहीं सकती।
श्याम, आपका शुभ नाम?
जय श्री श्याम। लालजी बारोड़।
आप ये जो ध्वज यात्रा लेकर के आए हैं, ये कहाँ से लाए हैं?
सीकर से, रिंगस से रिंगस से उठा के लाए हैं।
पहली बार ध्वज यात्रा लाए हैं?
पहली बार देखो ज़्यादा उठाई है मैंने। जी।
तो ये ध्वज यात्रा खाटू धाम तक पहुंचाने का आपका मेन उद्देश्य क्या है?
मेरा मेन उद्देश्य यही है कि बाबा के यहाँ एक बार जाऊँगा मैं। चार बार मैं पहले बस से आया था और अभी मैंने मतलब ऐसा सोचा था कि बाबा की ध्वजा उठा के उस पार जाऊँ मन, मंदिर तक पहुँचूँगा। तब मैंने इस बार ध्वजा उठाई बाबा की और बिल्कुल आराम से जा रहा हूँ। और जब तक बनेगा जब तक यही कोशिश रहेगी कि मैं ध्वजा उठा के पैदल ही चलता रहूँगा। हर पंद्रह दिन में आता हूँ बाबा के यहाँ में हर ग्यारह को आता हूँ मैं।
आपका शुभ नाम?
पलाश शर्मा।
क्या करते हैं आप?
बाबा की सेवा करते हैं।
हमने सुना शायद आप भजन गाते हैं।
जी ठीक सुना आपने।
तो आप आज निशान यात्रा में भी शामिल होकर आप पद यात्रा कर रहे हैं।
जी देखिए, ये यात्रा जो पिथौरा के गोयल परिवार द्वारा आयोजित की गई है, बाबा श्याम की निःशुल्क निशान यात्रा। कई लोग ऐसे हैं जिन्हें ये नहीं पता कि निशान यात्रा बाबा की क्यों निकाली जाती है। इस स्कंद पुराण में इसका वर्णन है कि जब पांडवों को यह अभिमान हो गया युद्ध के बाद कि इस युद्ध में सबसे ज़्यादा पराक्रमी कौन रहा, सबने कहा कि मैं रहा, मैं रहा, वहाँ मैं की बात आ गई। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि जो शीश है बर्बरीक का वो ऊपर टीले में है और उन्होंने पूरे युद्ध को देखा है, तो चलो उनसे जाके पूछते हैं कि इस युद्ध को, युद्ध में सबसे ज़्यादा पराक्रम किसका रहा। तो भगवान कृष्ण गए और जब उन्होंने बर्बरीक से पूछा कि बताओ बर्बरीक कि इस युद्ध में सबसे ज़्यादा पराक्रम किसने किया, तो बर्बरीक ने कहा कि भगवान जी मैंने तो कुछ नहीं देखा, केवल एक ही चीज़ दिखी कि एक सुदर्शन चक्र चल रहा था और सारे अधर्मी राक्षसों का सर्वनाश कर रहा था। उनकी बात को सुन करके सारे देवगण पुष्प वर्षा करे और नौ देवियां आईं और ये बाबा की ये ध्वजा, ये विजय पताका लेकर के उनकी गोल परिक्रमा की और तब से निशान यात्रा की परंपरा जो है आरंभ हुई है। तो ये बाबा की, और हम तभी ये कीर्तन भी गाते हैं कि डोरी खेच के राखी जे यो है बाबे रो निशान, डोरी खेच के राखी जे यो है बाबे रो निशान, और पैदल चांदनिये के संग चाले बाबो श्याम, पैदल चालनिये के संग चाले बाबो श्याम। जय श्री श्याम।
हम
जय श्री श्याम भैया।
आपका शुभ नाम?
सोनू सिंघानिया।
क्या करते हैं आप?
मैं भी बाबा की सेवा करता हूँ, भजन गाता हूँ।
अच्छा, तो इस यात्रा के बारे में क्या कहना चाहेंगे जो छत्तीसगढ़ से पिथौरा से आई है?
पहली बार बाबा की कृपा से गोयल परिवार ने निःशुल्क सेवा यात्रा निकाली है और ये मैं तो कहूँगा कि बाबा की इतनी बड़ी सेवा है, इतनी बड़ी सेवा है कि जो कि हर किसी को नहीं मिल सकती। ये बाबा ने समझ लीजिए ये गोयल परिवार को चुना है, जिसके लिए पूरी ये इतनी फौज लेकर बाबा के दरबार में आए हैं। सबकी मनोकामना पूरी हो और जितने जितने भी भक्त बाबा के दरबार में आए हैं उन्हीं से यही विनती है कि आप सभी यही प्रार्थना करें कि जिन पर, जो परिवार हम सभी को यहाँ निःशुल्क लेकर आया है उनके जीवन में कभी कोई तकलीफ ना आए और हर समय उनका भंडार भरा रहे। बाबा की कृपा यूं ही इन पर बरसती रहे। और जिस तरह ये अभी पचास लोगों को लेकर आए हैं, ऐसी बाबा की इनके ऊपर कृपा हो कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग इनसे जुड़कर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ला सके। बस यही मैं कहना चाहूँगा भैया।
तो ये थे कुछ श्याम प्रेमियों के अपने श्रीमुख से इस यात्रा के बारे में अपने अपने मत। G-TRACK bhakti से मैं प्रकाश गढ़वाल।